Hello everyone, hi, welcome back to all of you. I hope आप सब लोग अच्छे होंगे, खुश होंगे। तो हम निकले हैं अंडमान के लिए और ये है हमारा डे वन का ट्रिप। तो ये मैं day wise आपके साथ पूरा अंडमान का ट्रिप शेयर करूँगी और मैं अपनी तरफ से कोशिश करूँगी कि मैं हर चीज़ आप लोगों के साथ शेयर करूँ ताकि आपको वहाँ का क्या एक्सपीरियंस है मेरा और वहाँ पे क्या चीज़ें हैं आप लोग को डिटेल्स में पता चले। इसलिए मैं day wise पूरा अंडमान का ट्रिप अपलोड करूँगी। तो अंडमान एक आइलैंड है, मतलब कि लैंड होता है बीच में और पूरी चारों तरफ समुद्र होता है। तो इस आइलैंड पे जाने के लिए दो चीज़ें हैं, या तो आप फ़्लाइट से जा सकते हैं और या तो शिप से जा सकते हैं। शिप से जाने के लिए आपको ऐसी जगह से शिप मिलेगी जहाँ पे ऑलरेडी समुद्र है, जैसे कि चेन्नई है, मतलब बे ऑफ बंगाल के आसपास की जितनी भी जगहें हैं वहाँ से आप शिप से जा सकते हैं, जैसे कि चेन्नई, पौंडीचेरी, विशाखापट्टनम, मुंबई, कोलकाता, ये सारी जगहें समुद्री इलाके हैं ये सारे, तो यहाँ से आपको शिप से जाने को मिलेगा। बाकी फ़्लाइट आपको हर जगह से मिल जाएगी। तो आप अंडमान जाने के लिए फ़्लाइट की बुकिंग पहले से ही कर लें, दो महीने पहले से ही कोशिश करें आप प्लान करके कर लें ताकि आपको फ़्लाइट रीज़नेबल रेट पे मिल जाए। यहाँ जाने के लिए जो बेस्ट टाइम होता है वो नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, ये चार महीने होता है और यही यहाँ का सीज़न है घूमने के लिए। तो हमारा ये जो ट्रिप है हमने दिसंबर में प्लान किया है। अंडमान का जो एयरपोर्ट है उसका नाम है Port Blair और इसी का नाम है वीर सावरकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट। तो हम यहाँ पे Port Blair पे लैंड हो चुके हैं और फिर यहाँ से हमें दूसरे आइलैंड्स पे जाना होता है घूमने के लिए। अंडमान में टोटल तीन सौ बहत्तर आइलैंड्स हैं, जिसमें से कि कुछ ही बहुत फेमस हैं और सब लोग घूमने जाते हैं। तो सबसे फेमस है यहाँ का Havelock आइलैंड, उसके बाद है नील, रॉस आइलैंड और छोटे मोटे दो चार आइलैंड्स हैं जहाँ पे सब लोग घूमने जाते हैं। निकोबार आइलैंड में जाना बिल्कुल भी मना है क्योंकि वहाँ पे लोकल अंडमान के ट्राइबल्स रहते हैं। तो Port Blair में आने के बाद यहीं पे अंदर ही आपको जेटीज़ की बुकिंग भी करा सकते हैं आप और यहीं से आप टैक्सी भी ले सकते हैं। तो जेटी की बुकिंग तो हमने पहले से ही करा लिया था, तो यहाँ से हमने टैक्सी बुक कर लिया। काफ़ी आराम है यहाँ से टैक्सी बुक करना। आपको यहाँ से वो लोग रसीद देंगे, रसीद लेकर के बाहर जाएंगे तो जो टैक्सी वाला रहेगा वो आपसे रसीद ले लेगा और उसके बाद आपको जेटी वाली जगह पे छोड़ देगा। तो जेटी का मतलब है कि शिप। तो Port Blair से कहीं भी जाना है तो शिप से जाना है क्योंकि ये पूरा आइलैंड है। और जब आप अंडमान में लैंड करेंगे तो वहाँ का वेदर, वहाँ का मौसम इतना सुंदर है, एकदम क्लियर ब्लू कलर का स्काई है और पूरी ग्रीनरी, मतलब आपको बहुत अच्छा लगेगा। वहाँ का एयरपोर्ट भी अंदर से बहुत सुंदर है।
तो यहाँ से जो जेट्टी की दूरी है वो है हाफ एन आवर से 45 मिनट्स और वहाँ भी जाने के बाद आपको सेम एयरपोर्ट की जैसी ही फीलिंग मिलेगी। वहाँ भी कम्प्लीटली फुल ऑफ सिक्योरिटी है। वीडियोस लेना, फ़ोटोज़ लेना अलाउ नहीं है, तो मैंने कुछ नहीं लिया। और वहाँ पे हमने काफ़ी देर तक वेट किया क्योंकि हम जल्दी पहुँच गए थे। हमारी जो फ़्लाइट लैंड हुई थी ग्यारह बजे के करीब और जो जेट्टी का टाइम था वो टू ओ क्लॉक था। हमने बुकिंग जो की थी वो ग्रीन ओशन की बुकिंग की थी, लेकिन वहाँ जाने के बाद पता चला कि ग्रीन ओशन कैंसिल हो गया है, तो हमें मैक्रूज़ में शिफ्ट कर दिया गया। काफ़ी लंबा टाइम वेट करने के बाद हमारी जेट्टी आ गई और ये है मैक्रूज़। हमने ग्रीन ओशन इसलिए बुक किया था कि ग्रीन ओशन ऊपर से ओपन रहता है, तो हम थोड़ा सा सी का व्यू भी इंजॉय करते हुए जाएंगे और सी सिकनेस से थोड़ा डर होने की वजह से हमने मैक्रूज़ चूज़ नहीं किया, लेकिन फाइनली हमें मैक्रूज़ में ही जाना पड़ा। इसमें जाने से पहले बाहर ही वो लोग बोलते हैं एक साइड में अपना सामान रख देना होता है और अपना कोई भी छोटा मोटा सामान या फिर हैंडबैग अपने साथ अंदर लेकर के जा सकते हैं। और अंदर जाने के बाद मुझे कहीं भी बिल्कुल भी फील नहीं हुआ वॉमिटिंग या कुछ भी ऐसा नहीं प्रॉब्लम हुआ। मैं मैक्रूज़ से बहुत डरी थी क्योंकि ये क्लोज़ था। हमने जो सीट लिया था वो रॉयल था और सच में बहुत स्मूथली हम यहाँ से Havelock आइलैंड तक पहुँच गए। Havelock आइलैंड तक का डिस्टेंस था nearly one and half to two hours तक का। मैक्रूज़ अंदर से काफ़ी साफ़ सुथरा, काफ़ी अच्छा है, बहुत नीट क्लीन है और मुझे बहुत पसंद आया। अंदर खाने पीने की चीज़ें भी हैं, कैंटीन भी है, हमेशा सॉन्ग्स चलता रहता है, कुछ वीडियो सॉन्ग्स वगैरह भी ये लोग प्ले करते रहते हैं। जब हम लोग गए तो बहुत रश नहीं था, काफ़ी अच्छा था। सीट वगैरह एकदम नीट क्लीन, ग्लास भी एकदम नीट क्लीन था। बाहर आप व्यू एंजॉय करते हुए जा सकते हैं। जेटी में आपको आराम से अंदर खाने पीने की चीज़ें मिल जाती हैं और सारी चीज़ों का टेस्ट ओके ओके था, लेकिन आपको प्राइस तो हर चीज़ का डबल मिलेगा। और पूरे अंडमान में मैंने देखा है आपको छोटे वाटर बॉटल्स बिल्कुल भी नहीं मिलेंगे, आपको टू लीटर के ही वाटर बॉटल्स मिलेंगे। तो अगर आप चाहें तो जो आपको फ़्लाइट में वाटर बॉटल्स मिलते हैं आप उसको एक रख लें अपने बैग में और आप उसी को फिल करके अगर आप इधर उधर कहीं घूमने जाते हैं तो अपने बैग में लेकर के कैरी कर सकते हैं। आ, क्योंकि मैंने ऐसा ही किया था, फ़्लाइट में मुझे बॉटल मिला था तो मैंने उसे रख लिया था और बार बार मैं टू लीटर वाले बॉटल से इसमें फ़िल कर रही थी और जहाँ भी आसपास घूमना था उसी बॉटल को हम लोग यूज़ कर रहे थे। जाने के टाइम पे काफ़ी लेट हो गया क्योंकि जो भी लोग Havelock से वापस आते हैं वो लोग उतरते हैं, उनका सामान उतरता है, उसके बाद फिर हम चढ़े तो काफ़ी लेट हो गया। तो ऑलरेडी हम अपने टाइम से थोड़ा लेट चल रहे थे। हम पहुँचे Havelock आइलैंड और वहाँ पे उतरने के बाद ही आपको वो फील आने लगेगा कि आप एक आइलैंड पे आए हैं, एक वेकेशन पे आए हैं। व्यू बहुत सुंदर, पानी एकदम नीला और मैंने जेटी में भी बहुत इंजॉय किया। बहुत सुंदर व्यू था सी का और सी एकदम नॉर्मल सा था, बिल्कुल भी रफ़ नहीं था, तो बहुत मज़ा आया। तो Havelock आइलैंड पे उतरने के बाद आप थोड़ी देर वेट करेंगे, आपका सामान वो लोग दे देंगे।
अपने सामान पे कोई ना कोई अपना कुछ निशान ज़रूर से आप रखिएगा, जिससे पता चले कि वो आप ही का सामान है, क्योंकि वहाँ पे बहुत रश हो जाता है। सब लोग एक ही बार जेटी से बाहर आ जाते हैं और सामान के चारों तरफ रहते हैं, सबको बस जल्दी होती है सामान लेकर के जाने का, तो बहुत दिक्कत हो जाती है। और एक ही तरीके के बहुत सारे सूटकेस होते हैं आजकल, तो मेक श्योर कि आप अपने सामान पे कुछ ना कुछ ज़रूर से लगा दीजिएगा जिससे आपको पता चले। तो मैंने तो अपने दोनों ही सूटकेस पे शू लेस बांध करके रखा था, तो इससे मैं पहचान ली, मैं फटाफट लेकर के चली आई। मैंने एक कपल को देखा, उनका एक बैग मिस हो गया था। तो उतरने के बाद लेफ़्ट साइड में ही एक ब्रिज सा दिखेगा आपको, उसी से ही हमें आइलैंड के अंदर एंटर करना है। गेट पे पहुंचना है और वहाँ से अंदर आपको जाते ही बहुत सारे टैक्सी वाले, ऑटो वाले मिलेंगे जो आपको आपके होटल तक, रिजॉर्ट तक छोड़ देंगे। आप चाहें तो आप वॉक करके भी जा सकते हैं, लेकिन बेटर होगा कि आप फर्स्ट टाइम जा रहे हैं तो आप कुछ ना कुछ हायर कर लें ताकि आप आराम से अपने होटल तक एक बार पहुंच जाएं। तो हमने वहाँ से एक टैक्सी हायर कर लिया और वो हमें हमारे रिजॉर्ट तक ले आकर के छोड़ दिया। तो हम यहाँ पे रुके थे Havelock आइलैंड रिजॉर्ट में। फटाफट सामान रख के थोड़ा सा फ्रेश हुए और उसके बाद तुरंत हम निकले यहाँ के Private Beach पे, क्योंकि हमारे पास टाइम नहीं था, ऑलरेडी हम बहुत लेट थे, तो बस एक दो घंटे के लिए हमें बाहर रहना था। तो हम फिर इसी रिजॉर्ट के Private Beach पे थोड़ी देर तक थे। फिर उसके बाद हमें खाना खाने के लिए बाहर जाना था और यहाँ पे जाते ही बेटर होगा कि आप स्कूटी हायर कर लें। तो हम थोड़ी देर के बाद स्कूटी हायर कर लिए और वहाँ पे दो हेलमेट्स देते हैं, दोनों हेलमेट्स ज़रूर से ले लीजिएगा, भले ही आप लगाएं या ना लगाएं, लेकिन जो ड्राइविंग कर रहा है उसको हेलमेट लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि safety is the first thing. और जो पीछे बैठा है वो है, वो भी हेलमेट लगाए तो अच्छी बात है, अगर नहीं भी लगाए तो हेलमेट ज़रूर से हाथ में लिए रहेगा, क्योंकि वहाँ पे जगह जगह पे पुलिस चेक करती रहती है। तो हमने 600 में स्कूटी लिया था, 24 आवर्स के लिए 600 देते हैं। पहले वो थोड़ा सा पेट्रोल डाल करके देते हैं और उसके बाद आपको ही पेट्रोल डाल करके उसको यूज़ करना है। सुबह से तो हमने कुछ खाया नहीं था, सुबह में वही फ़्लाइट में हमें रोल मिला था, वही हमने एक एक खाया था। उसके बाद हमने कुछ भी नहीं खाया था। जट्टी में हमने सैंडविच लिया था जो कि पसंद नहीं आया, तो हमने वो नहीं खाया। तो हम सोचे अब चल के सीधे dinner कर लेते हैं। तो हम अपने बाइक से निकले और हमारा फर्स्ट डेस्टिनेशन था समथिंग डिफरेंट, जो कि बहुत ही अच्छा रेस्टोरेंट है। यहाँ पे हम गए, यहाँ पे हम कुछ स्पेशल ट्राई किए, जो कि हमारा मन था कि हम यहाँ पे आने के बाद कुछ यहाँ का फूड ट्राई करें, और हम ये खाए। उसके बाद हम आ गए अपने रिजॉर्ट पे, रात में आराम किए। तो ये था हमारा टोटल ओवरऑल डे वन का व्लॉग। तो see you soon for the day two vlog. I hope आपको ये व्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर से करिएगा। Thank you so much for watching. Bye bye and take care.